नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपनी YouTube channel quality content studio पर। तो दोस्तों हम पढ़ रहे हैं मध्यकालीन भारतीय इतिहास और मध्यकालीन भारतीय इतिहास की श्रृंखला के अंतर्गत आज हम लोग कवर करने वाले हैं यूरोपीय कंपनी के आगमन से संबंधित इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप 170 MCQs जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सेलेक्टिव एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है हमारा कि सर्वप्रथम किस वस्तु ने यूरोपियों को भारतीय कारोबार के लिए प्रोत्साहित किया? नील, चाय, मसाला या फिर सूती वस्त्र? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों यूरोप वासियों ने सबसे पहले भारत से मसालों का व्यापार करना स्टार्ट किया था। सेकंड नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भारत आने वाली पहली यूरोपीय कंपनी कौन सी थी? अंग्रेजी, फ्रांसीसी, डच या फिर पुर्तगाली? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, भारत आने वाली दोस्तों प्रथम यूरोपीय कंपनी मानी जाती है पुर्तगाली कंपनी। थर्ड नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भारत आने वाला पहला पुर्तगाली नाविक कौन था? Francisco de Almeida, Albuquerque, Vasco da Gama या फिर मार्टिन लूथर? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, भारत आने वाला पहला पुर्तगाली नाविक दोस्तों वास्को डी गामा था। फोर नंबर क्वेश्चन है हमारा कि यूरोप से भारत आने के लिए सर्वप्रथम समुद्री मार्ग की खोज किसने की थी? Columbus, Vasco da Gama, Martin Luther या फिर कैप्टन हॉकिंस ने? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यूरोप से भारत आने के लिए दोस्तों समुद्री मार्ग की खोज सबसे पहले वास्को डी गामा ने की थी। वास्को डी गामा भारत आने वाला पहला पुर्तगाली नाविक माना जाता है। फाइव नंबर क्वेश्चन है हमारा कि वास्को डी गामा किस वर्ष भारत पहुंचा था? चौदह सौ बानवे, चौदह सौ अट्ठानबे, चौदह सौ बीस या फिर चौदह सौ पच्चीस ईस्वी में? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, चौदह सौ अट्ठानबे ईस्वी में दोस्तों वास्को डी गामा भारत पहुंचा था। सिक्स नंबर क्वेश्चन है हमारा कि वास्को डी गामा किस देश का निवासी था, जो कि हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, पुर्तगाल का निवासी था। पहला पुर्तगाली नाविक माना जाता है जो भारत आया था वास्को डी गामा चौदह सौ अट्ठानबे ईस्वी में। सेवन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि चौदह सौ अट्ठानबे ईस्वी में वास्को डी गामा सर्वप्रथम भारत के किस स्थान पर पहुंचा था? सूरत, कलकत्ता, कालीकट या फिर चेन्नई में? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों केरल के कालीकट नामक स्थान पर सर्वप्रथम वास्को डी गामा भारत पहुंचा था। एट नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अमेरिका की खोज करने वाला कोलंबस किस देश का नाविक था? स्पेन, पुर्तगाल, डेनमार्क या फिर फ्रांस का? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, स्पेन का। स्पेन का नाविक दोस्तों था कोलंबस। इसने यूरोप से अमेरिका जाने के लिए समुद्री मार्ग की खोज की थी, जबकि दोस्तों पुर्तगाल का निवासी था वास्को डी गामा। इसने यूरोप से भारत आने के लिए समुद्री मार्ग की खोज की थी।
नाइन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि कोलंबस ने किस वर्ष यूरोप से अमेरिका जाने की समुद्री मार्ग की खोज की थी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए चौदह सौ बानवे ईस्वी में कोलंबस ने यूरोप से अमेरिका जाने के लिए समुद्री मार्ग की खोज की थी और चौदह सौ अट्ठानबे ईस्वी में दोस्तों वास्को डी गामा ने यूरोप से भारत आने के लिए समुद्री मार्ग की खोज की थी। टेन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि वास्को डी गामा भारत आने से पहले अफ्रीका के किस स्थान पर पहुंचा था? Cape of Good Hope, Durban, Angola या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number A Cape of Good Hope पर। चूंकि दोस्तों वास्को डी गामा पुर्तगाल से चला, अफ्रीका के केप ऑफ गुड होप पर पहुंचा और कहा जाता है कि केप ऑफ गुड होप पर दोस्तों एक गुजराती नाविक की हेल्प से वो भारत के कालीकट नामक स्थान पर पहुंचा था। इलेवन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि वास्को डी गामा जब भारत के कालीकट नामक स्थान पर पहुंचा तब उसका स्वागत किसने किया था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी कालीकट के राजा जमोरिन ने दोस्तों वास्को डी गामा का स्वागत किया था। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है हमारा कि वास्को डी गामा दूसरी बार भारत कब आया था? तो पहली बार तो चौदह सौ अट्ठानबे ईस्वी में भारत आया था, दूसरी बार आया था दोस्तों ऑप्शन नंबर बी पंद्रह सौ दो ईस्वी में। थर्टीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि पुर्तगालियों ने अपनी पहली फैक्ट्री यानी कि पहला कारखाना कहाँ स्थापित किया था? कोचीन, सूरत, बंगाल या फिर चेन्नई में? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए कोचीन में दोस्तों पुर्तगालियों ने अपनी पहली फैक्ट्री यानी कि पहला कारखाना स्थापित किया था। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि पुर्तगालियों ने अपनी पहली फैक्ट्री किस वर्ष स्थापित की थी? तो कहाँ पर की थी? तो कोचीन में। किस वर्ष? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी दोस्तों पंद्रह सौ तीन ईस्वी में। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भारत में पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम गवर्नर कौन नियुक्त किया गया था? Francisco de Almeida, Albuquerque, Warren Hastings या फिर रॉबर्ट क्लाइव। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number A Francisco de Almeida को दोस्तों भारतीय उपनिवेश का प्रथम गवर्नर नियुक्त किया गया था। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि पंद्रह सौ पाँच ईस्वी में दूसरी पुर्तगाली फैक्ट्री कहाँ पर स्थापित हुई थी? मद्रास, कुन्नूर, कोचीन या फिर सूरत में? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी पंद्रह सौ पाँच ईस्वी में दोस्तों दूसरी पुर्तगाली फैक्ट्री कुन्नूर में स्थापित हुई थी और पहली पुर्तगाली फैक्ट्री दोस्तों कोचीन में स्थापित की गई थी। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि ब्लू वाटर पॉलिसी, नीले पानी की नीति किसने चलाई थी? Albuquerque, Nuno da Cunha, Francisco de Almeida या फिर वॉरेन हेस्टिंग ने? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number C Francisco de Almeida ने दोस्तों ब्लू वाटर पॉलिसी अपने शासनकाल के दौरान चलाई थी और फ्रांसिस्को डी अल्मेडा दोस्तों पहला पुर्तगाली गवर्नर माना जाता है।
एटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि ब्लू वाटर पॉलिसी, जिसे शांत जल की नीति और नीले पानी की नीति दोनों के नाम से जाना जाता है, का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, हिंद महासागर पर नियंत्रण यानी कि कंट्रोल पाने के लिए दोस्तों फ्रांसिस्को डी अल्मेडा ने एक नीति चलाई थी जिसे शांत जल की नीति या ब्लू वाटर पॉलिसी के नाम से जाना जाता है। 19 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस युद्ध में मिस्र, तुर्की और गुजरात की संयुक्त सेना ने अल्मेडा यानी कि फ्रांसिस्को डी अल्मेडा, जो प्रथम पुर्तगाली गवर्नर माना जाता है भारत में, को पराजित किया था? तो दोस्तों किस युद्ध में अल्मेडा को मिस्र, तुर्की और गुजरात की सेना ने पराजित किया था? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी दोस्तों, चोल के युद्ध में। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है हमारा कि चोल का युद्ध किस वर्ष हुआ था? 1600, 1605, 1608 या फिर 1508 ईस्वी में। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी 1508 ईस्वी में दोस्तों चोल का युद्ध हुआ था, जिसमें अल्मेडा को पराजित कर दिया गया था। 21 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? Albuquerque, Francisco de Almeida, Nuno da Cunha या फिर रॉबर्ट क्लाइव को। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए अल्बुकर्क को दोस्तों भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक माना जाता है, जबकि दोस्तों भारत में पहला पुर्तगाली गवर्नर फ्रांसिस्को डी अल्मेडा को माना जाता है। 22 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस पुर्तगाली गवर्नर ने सर्वप्रथम कोचीन को अपनी राजधानी बनाई थी? तो दोस्तों कोचीन को अपनी राजधानी बनाने वाला पहला पुर्तगाली गवर्नर था ऑप्शन नंबर सी अल्बुकर्क, जिसे भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक भी माना जाता है। 23 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भारत में 1505 ईस्वी में सेंट एंजेलो फोर्ट नामक किले का निर्माण किसने करवाया था? अल्मेडा यानी कि Francisco de Almeida, Albuquerque, Robert Clive या फिर लॉर्ड डलहौजी ने। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों अल्मेडा ने 1505 ईस्वी में सेंट एंजेलो फोर्ट का निर्माण करवाया था। 24 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि गोवा में सर्वप्रथम चर्च का निर्माण किसने करवाया था? अंग्रेजों ने, पुर्तगालियों ने, फ्रांसीसियों ने या फिर डचों ने? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों पुर्तगाली पहले यूरोपीय व्यक्ति माने जाते हैं जिन्होंने भारत में चर्च का निर्माण सर्वप्रथम गोवा में करवाया था। 25 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भारत भेजे गए दूसरे वायसराय यानी कि दूसरे गवर्नर अल्बुकर्क किस वर्ष भारत आए थे? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों अल्बुकर्क आए थे ऑप्शन नंबर बी 1509 ईस्वी में। 26 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि पुर्तगाली उपनिवेश में गोवा को शामिल करने वाले पहले पुर्तगाली गवर्नर कौन थे? Albuquerque, Almeida, Nuno da Cunha या फिर रॉबर्ट क्लाइव। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए अल्बुकर्क ने दोस्तों सर्वप्रथम पुर्तगाली उपनिवेश में गोवा को शामिल किया था यानी कि गोवा को जीता था। इसके अलावा दोस्तों अल्बुकर्क ने कोचीन को अपनी सर्वप्रथम राजधानी भी बनाई थी।
27 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अल्बुकर्क ने गोवा पर अधिकार किस वर्ष किया था? 1510, 1508, 1513 या फिर 1516 ईस्वी में? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए 1510 ईस्वी में दोस्तों अल्बुकर्क ने गोवा पर अधिकार किया था। 28 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि 1510 ईस्वी में अल्बुकर्क ने गोवा किससे छीना था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी बीजापुर के शासक थे आदिल शाह, इनसे दोस्तों छीन लिया था अल्बुकर्क ने 1510 ईस्वी में गोवा को। 29 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से कौन सा कथन गोवा के संबंध में सही है? पुर्तगाली गवर्नर अल्बुकर्क ने 1510 ईस्वी में गोवा को बीजापुर के शासक आदिल शाह से छीना था, जो कि अभी हम डिस्कस कर चुके हैं। ये ऑप्शन दोस्तों सही है। 1961 में विजय ऑपरेशन के तहत गोवा पुर्तगालियों से आज़ाद हुआ, यह भी ऑप्शन दोस्तों सही है। 1510 ईस्वी में जो अल्बुकर्क के द्वारा गोवा पर अधिकार किया गया था वो दोस्तों भारत की आज़ादी के बाद 1961 ईस्वी में दोस्तों पुर्तगालियों से गोवा आज़ाद होता है एक विजय ऑपरेशन के तहत। तो दोस्तों इस प्रकार इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उपयुक्त दोनों कथन सही हैं। थर्टी नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस पुर्तगाली गवर्नर ने पुर्तगालियों की भारत में आबादी बढ़ाने के लिए पुर्तगाली पुरुषों से भारतीय स्त्रियों के साथ विवाह कराने की नीति चलाई थी? तो दोस्तों ये नीति चलाई थी ऑप्शन नंबर बी अल्बुकर्क ने। और दोस्तों अल्मेडा यानी कि फ्रांसिस्को डी अल्मेडा ने ब्लू वाटर पॉलिसी चलाई थी। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि कौन सा पुर्तगाली गवर्नर कृष्ण राय जी से घोड़े का व्यापार करता था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए अल्बुकर्क। दोस्तों कृष्ण राय जी से जो दक्षिण भारत के शासक थे उनसे दोस्तों अल्बुकर्क घोड़े का व्यापार करता था। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस पुर्तगाली गवर्नर ने three G model gold gold glory की नीति चलाई थी? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी अल्बुकर्क ने। अल्बुकर्क के इस थ्री जी मॉडल का तात्पर्य दोस्तों थ्री जी यानी कि तीन जी से था, जिसमें एक जी का मतलब गॉड और दूसरे जी का मतलब गोल्ड और तीसरे जी का मतलब ग्लोरी से था, जिसमें दोस्तों गॉड का तात्पर्य ईसाई धर्म से था। भारत में ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों अल्बुकर्क ईसाई धर्म का प्रचार करना चाहता था। इसके अलावा दोस्तों गोल्ड यानी कि गोल्ड का मतलब पैसे से था, भारत में ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कमाना, और ग्लोरी से तात्पर्य दोस्तों भारत में पुर्तगाली शक्ति का ज़्यादा से ज़्यादा प्रचार करना और नाम कमाने से था। थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से किस आंदोलन ने गोवा में पुर्तगाली राज को समाप्त करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी गोवा मुक्ति आंदोलन ने दोस्तों गोवा में पुर्तगाली राज को समाप्त करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है हमारा कि बंगाल में किस स्थान पर पुर्तगालियों ने अपनी फैक्ट्री यानी कि कारखाना स्थापित किया था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हुगली में।
थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है हमारा कि हुगली को बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूटपाट का अड्डा किसने बनाया था? अंग्रेजों ने, डचों ने, फ्रांसीसियों ने या फिर पुर्तगालियों ने? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, पुर्तगालियों ने दोस्तों हुगली को बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूटपाट का अड्डा बनाया था। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है हमारा कि सर्वप्रथम पंद्रह सौ तीस ईस्वी में गोवा को अपनी राजधानी बनाने वाला पहला पुर्तगाली गवर्नर कौन था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number B, Nuno da Cunha. Nuno da Cunha ने दोस्तों अपनी राजधानी बनाई थी पंद्रह सौ तीस ईस्वी में गोवा को। इससे पहले पुर्तगालियों की राजधानी कोचीन हुआ करती थी। ये कोचीन को अपनी राजधानी किसने बनाई थी? तो अल्बुकर्क ने। और नीनो डी कुन्हा ने दोस्तों अपनी राजधानी कोचीन से गोवा बदल दी थी पंद्रह सौ तीस ईस्वी में। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि नीनो डी कुन्हा ने निम्न में से किस क्षेत्र को पुर्तगाली उपनिवेश में शामिल किया था, यानी कि किन क्षेत्रों को उसने जीता था? बेसिन पर दोस्तों नीनो डी कुन्हा ने पंद्रह सौ चौंतीस ईस्वी में अधिकार किया था, ये ऑप्शन दोस्तों सही है। द्वीप पर दोस्तों नीनो डी कुन्हा ने पंद्रह सौ पैंतीस ईस्वी में अधिकार किया था, ये भी ऑप्शन सही है। और दमन पर दोस्तों पंद्रह सौ उनसठ ईस्वी में नीनो डी कुन्हा ने अधिकार किया था, ये भी ऑप्शन सही है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी दोस्तों, उपर्युक्त सभी कथन सही है। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भारत में सबसे पहले आने वाले तथा सबसे बाद में जाने वाले यूरोपीय व्यक्ति कौन थे? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, पुर्तगाली। पुर्तगाली दोस्तों चौदह सौ अट्ठानबे ईस्वी में भारत में सबसे पहले आए थे और दोस्तों सबसे बाद में गए थे उन्नीस सौ इकसठ में गोवा को छोड़कर। तो सबसे पहले आने वाले पुर्तगाली भी थे और सबसे बाद में भी जाने वाले भी पुर्तगाली थे। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भारत में मुद्रालय लाने वाले प्रथम यूरोपीय थे पुर्तगाली, अंग्रेज, फ्रांसीसी या फिर डच। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, पुर्तगाली। फोर्टी नंबर क्वेश्चन है हमारा कि गुजरात का शासक बहादुर शाह किसके साथ संघर्ष करते हुए मारा गया था? अंग्रेजों से, फ्रांसीसियों से, पुर्तगालियों से या फिर डचों से? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, पुर्तगालियों से संघर्ष करते समय दोस्तों गुजरात के शासक बहादुर शाह मारे गए थे। फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भारत में सर्वप्रथम तंबाकू की खेती किसने प्रारंभ की थी? तो दोस्तों तंबाकू की खेती जहांगीर के शासनकाल में सबसे पहले प्रारंभ हुई थी और किसने की थी? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, पुर्तगालियों ने। फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन है हमारा कि सर्वप्रथम भारत में प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत किसने की थी? तो दोस्तों प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत की थी ऑप्शन नंबर बी, पुर्तगालियों ने। इसके अलावा दोस्तों तंबाकू का भी प्रचलन पुर्तगालियों ने किया था भारत में। फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भारत में पहली प्रिंटिंग प्रेस पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में पुर्तगालियों द्वारा किस स्थान पर स्थापित की गई थी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, गोवा में। गोवा में दोस्तों पुर्तगालियों ने सबसे पहली प्रिंटिंग प्रेस स्थापित की थी पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में।
44 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भारत में सर्वप्रथम कालीकट एवं गुजरात में जहाज निर्माण का कार्य किसने प्रारंभ किया था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, पुर्तगालियों ने दोस्तों भारत में सर्वप्रथम कालीकट और गुजरात में पहली बार जहाज निर्माण का कार्य शुरू हुआ था। इससे पहले दोस्तों ना भारत के पास कोई नेवी थी, ना ही किसी जहाज का निर्माण किया गया था। 45 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भारत में गोथिक स्थापत्य कला की शुरुआत किसने की थी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, पुर्तगालियों ने। पुर्तगालियों ने दोस्तों भारत में गोथिक स्थापत्य कला की शुरुआत भारत में की थी। 46 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि स्टार्दो दी इंडियन क्या थी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, पुर्तगालियों की एक नौसेना थी जो दोस्तों हिंद महासागर को कंट्रोल करने के लिए हिंद महासागर में तैनात की गई थी। इसका नाम स्टार्दो दी इंडियन था। 47 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि पुर्तगालियों ने हिंद महासागर पर नियंत्रण करके वहां पर कौन सा कर यानी कि टैक्स लागू किया था? तो दोस्तों पुर्तगालियों ने अपनी नौसेना जिसका नाम था स्टार्दो दी इंडियन, उसके बल पर दोस्तों हिंद महासागर पर पुर्तगालियों ने पूरी तरह से नियंत्रण काबू कर लिया था। और वहाँ पर दोस्तों उन्होंने एक टैक्स लागू किया था और जो भी हिंद महासागर से होते हुए मतलब सफ़र करता था तो उसको एक कर देना पड़ता था जिसका नाम था ऑप्शन नंबर ए कार्तेन। तो दोस्तों हिंद महासागर पर पुर्तगालियों ने कार्तेन नामक टैक्स लागू किया था। 48 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि शाहजहां ने किस वर्ष हुगली पुर्तगालियों से छीनी थी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी 1632 ईस्वी में। जैसा कि दोस्तों हम लोग जानते हैं कि प्रारंभ में पुर्तगालियों ने हुगली को जीत लिया था और हुगली को दोस्तों बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूटपाट का अड्डा बना लिया था, लेकिन दोस्तों शाहजहां ने 1632 ईस्वी में पुर्तगालियों से हुगली छीन ली थी। 49 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अंग्रेजों को पुर्तगालियों ने ब्रिटेन के राजा चार्ल्स द्वितीय का पुर्तगाली राजकुमारी कैथरीन से विवाह के अवसर पर कौन सा क्षेत्र दहेज के रूप में दिया था? एक्चुअली में दोस्तों अंग्रेजों ने अपने राजा चार्ल्स द्वितीय का और पुर्तगाली राजकुमारी थी कैथरीन से विवाह करवा दिया था और दोस्तों इसके बदले में पुर्तगालियों ने अंग्रेजों को ऑप्शन नंबर बी बम्बई दहेज के रूप में दी थी। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन है हमारा कि श्रीलंका में डच और पुर्तगाली के उपनिवेशवादियों के वंशजों को क्या कहा जाता था? तमिल, वेद्दा, बुर्धेर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी बुर्धेर कहा जाता था श्रीलंका में डच और पुर्तगाली के उपनिवेशवादियों के वंशजों को। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन है हमारा कि डच किस देश के निवासी कहलाते थे? फ्रांस, इटली, नीदरलैंड या फिर पोलैंड? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर सी नीदरलैंड, जिसे हॉलैंड के नाम से भी जाना जाता है, इन देशों के निवासी को दोस्तों डच कहा जाता है। 52 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भारत आने वाला पहला डच नागरिक कौन था? रॉबर्ट क्लाइव, अल्बुकर्क, अल्मेडा या फिर कर्नेलिस डी हाउटमैन? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number D Cornelis de Houtman दोस्तों भारत आने वाले प्रथम डच नागरिक माने जाते हैं।
53 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि United East India Company Netherland यानी कि डच ईस्ट इंडिया कंपनी जिसे कहा जाता है की स्थापना हुई थी। तो दोस्तों डच ईस्ट इंडिया कंपनी या फिर United East India Company Netherland की स्थापना हुई थी ऑप्शन नंबर ए 1602 ईस्वी में। 54 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि डचों ने अपना पहला कारखाना किस स्थान पर स्थापित किया था? सूरत, कोचीन, मछलीपट्टनम या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी मछलीपट्टनम में दोस्तों डचों ने अपना पहला कारखाना स्थापित किया था, जबकि दोस्तों पुर्तगालियों ने अपना पहला कारखाना कोचीन में और अंग्रेजों ने पहला कारखाना दोस्तों सूरत में अपना स्थापित किया था। 55 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि डचों ने अपना पहला कारखाना मछलीपट्टनम में कब स्थापित किया था? 1608, 1603, 1602 या फिर 1605 ईस्वी में। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी 1605 ईस्वी में दोस्तों डचों ने अपना पहला कारखाना मछलीपट्टनम में स्थापित किया था। जबकि दोस्तों डच ईस्ट इंडिया कंपनी जिसे United East India Company Netherland के नाम से भी जाना जाता है, इसकी स्थापना 1602 ईस्वी में हुई थी। 57 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस युद्ध में अंग्रेजों ने डचों की भारतीय उपनिवेश शक्ति को समाप्त कर दिया था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी वेदरा के युद्ध में दोस्तों अंग्रेजों ने डचों को पराजित करके डचों का भारत से सफाया कर दिया गया था। 58 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भारत के साथ व्यापार के लिए सर्वप्रथम संयुक्त पूंजी कंपनी किन लोगों ने आरंभ की थी? तो दोस्तों संयुक्त पूंजी कंपनी किन लोगों ने सबसे पहले भारत में प्रारंभ की थी? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी डचों ने। 59 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि डच लोगों द्वारा भारत में व्यापार के लिए किन बंदरगाहों का प्रयोग किया गया? मछलीपट्टनम, नागपट्टनम, पुलिकट या फिर उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों इन सभी बंदरगाहों का उपयोग डचों ने अपने शासनकाल के दौरान किया था। 60 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि डचों ने बंगाल में किस स्थान पर अपना कारखाना स्थापित किया था? श्रीरामपुर, हुगली, चिंसुरा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी चिंसुरा में। 61 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1605, 1600, 1602 या फिर सोलह सौ अट्ठानबे ईस्वी में। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी 1600 ईस्वी में दोस्तों ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी, जबकि दोस्तों डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1602 ईस्वी में हुई थी। 62 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के समय ब्रिटेन का शासक कौन था? जेम्स प्रथम, एलिजाबेथ प्रथम, जेम्स द्वितीय या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी एलिजाबेथ प्रथम। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना दोस्तों 1600 ईस्वी में हुई थी। उस समय ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ प्रथम थी। 63 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के समय भारत का बादशाह कौन था? जहांगीर, अकबर, औरंगजेब या फिर हुमायूं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी अकबर।
64 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? John company, captain Thomas company, royal company या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी को option number A John company के नाम से भी जाना जाता है। 65 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भारत में व्यापार के लिए ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को सर्वप्रथम अधिकार किसने दिया था? एलिजाबेथ प्रथम, जेम्स प्रथम, जेम्स द्वितीय या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के समय ब्रिटेन का शासक था या ब्रिटेन की रानी थी एलिजाबेथ प्रथम, उन्होंने ही दोस्तों ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में व्यापार करने का फरमान या आज्ञा दी थी। 66 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि 31 दिसंबर 1600 ईस्वी को एलिजाबेथ प्रथम ने अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में कितने वर्षों तक व्यापार करने की आज्ञा प्रदान की थी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी 15 वर्षों की। 67 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि ब्रिटेन की रानी एलिजाबेथ प्रथम की मृत्यु किस वर्ष हुई थी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए 1603 ईस्वी में दोस्तों एलिजाबेथ प्रथम की मृत्यु हो गई थी। इसके बाद जेम्स प्रथम ब्रिटेन के शासक बने थे। 68 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि जेम्स प्रथम ने सर्वप्रथम किस राजदूत को अकबर का फरमान लेकर भारत भेजा था? Captain Hawkins, Thomas Roe, Charles Darwin या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number A captain Hawkins को दोस्तों जेम्स प्रथम ने सर्वप्रथम अकबर का फरमान लेकर भारत भेजा था। 69 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि कैप्टन हॉकिंस किस वर्ष जहांगीर के दरबार में पहुंचा था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी 1608 ईस्वी में। हालांकि दोस्तों कैप्टन हॉकिंस अकबर का फरमान लेकर भारत आया था, लेकिन 1605 ईस्वी में दोस्तों अकबर की मृत्यु हो जाती है और वो 1608 ईस्वी में भारत में पहुंचता है, तो उस समय अगला बादशाह जहांगीर बन जाता है। तो जहांगीर के दरबार में दोस्तों कैप्टन हॉकिंस आया था 1608 ईस्वी में। 70 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अंग्रेजी राजदूत थॉमस रो भारत किस वर्ष आया था? तो दोस्तों कैप्टन हॉकिंस आया था 1608 ईस्वी में और थॉमस रो आया था दोस्तों ऑप्शन नंबर बी 1615 ईस्वी में। 71 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस मुगल शासक के काल में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में अपना पहला कारखाना स्थापित किया था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी जहांगीर के काल में। 72 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अंग्रेजों ने अपना पहला कारखाना 1608 ईस्वी में किस स्थान पर स्थापित किया था? कोचीन, मद्रास, सूरत या फिर इलाहाबाद। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी सूरत में। 73 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि 1611 ईस्वी में अंग्रेजों की तैयार की गई पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित थी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी मछलीपट्टनम में। एक्चुअली में दोस्तों पहली फैक्ट्री अंग्रेजों की स्थापित की गई थी 1608 ईस्वी में सूरत में, लेकिन दोस्तों जहांगीर से कुछ मतभेद हो जाने के कारण सूरत की फैक्ट्री का काम रोक दिया गया था और इससे पहले मछलीपट्टनम की फैक्ट्री दोस्तों 1611 ईस्वी में बनकर तैयार हो जाती है, जबकि दोस्तों सूरत की फैक्ट्री तैयार नहीं हो पाती है। सूरत की फैक्ट्री मछलीपट्टनम के बाद तैयार होती है। तो यहाँ पर दोस्तों दो प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि अंग्रेजों की तैयार की गई पहली फैक्ट्री कहाँ थी, तो मछलीपट्टनम में, और अंग्रेजों की पहली फैक्ट्री पूछा जाए तो सूरत में थी। 74 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अंग्रेजों को 1613 ईस्वी में सूरत में कारखाना लगाने का फरमान जहांगीर ने किस कारण से जारी किया था? इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, अंग्रेजों द्वारा पुर्तगाली बेड़ों को पराजित किए जाने के कारण। अंग्रेजों ने दोस्तों पुर्तगाली बेड़े को पराजित कर दिया था, इस कारण दोस्तों जहांगीर ने सूरत में जो बंद की गई थी 1608 ईस्वी में फैक्ट्री, उसका दोस्तों पुनः काम चलवाने के लिए जहांगीर ने 1613 ईस्वी में मंजूरी दे दी गई थी। और 1608 ईस्वी में दोस्तों इस फैक्ट्री का काम रोक दिया गया था। इसी कारण दोस्तों मछलीपट्टनम में 1611 ईस्वी में पहली फैक्ट्री तैयार की गई थी अंग्रेजों की, जबकि दोस्तों अंग्रेजों की जो सूरत की फैक्ट्री थी वो बनकर तैयार हुई थी 1613 ईस्वी में, जब जहांगीर ने उस फैक्ट्री को बनवाने का फरमान जारी किया था। 75 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न ब्रिटिश कंपनियों में से किसे भारत में व्यापार करने का पहला अधिकार पत्र प्राप्त हुआ था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number A, Levant company को। 76 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस वर्ष गोलकुंडा के राजा ने अंग्रेजों को एक सुनहरा फरमान प्रदान किया था? इस सुनहरे फरमान के तहत दोस्तों गोलकुंडा में, खासकर गोलकुंडा के बंदरगाहों पर दोस्तों अंग्रेजों को अपने व्यापार करने की आज्ञा दी गई थी। तो दोस्तों ये गोलकुंडा के राजा द्वारा सुनहरा फरमान जारी किया गया था ऑप्शन नंबर सी 1632 ईस्वी में। 77 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि 1717 ईस्वी में किस मुगल बादशाह ने कंपनी को एक शाही फरमान जारी किया था? जहांगीर, अकबर, फर्रुख सेयर या फिर शाहजहां ने? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी फर्रुख सेयर ने। 78 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि फर्रुख सेयर के 1717 के शाही फरमान की निम्न विशेषताएं थी। तीन हजार रुपये की वार्षिक कर यानी कि टैक्स के बदले में कंपनी को संपूर्ण बंगाल में मुक्त व्यापार करने की आज्ञा दी गई। ये ऑप्शन दोस्तों सही है। एक हजार रुपये की वार्षिक कर के रूप में संपूर्ण सूरत में मुक्त व्यापार कंपनी को करने की आज्ञा दी गई। कंपनी द्वारा मुंबई में ढाले गए सिक्कों को संपूर्ण मुगल साम्राज्य में चलाने की आज्ञा दी गई थी। यानी कि दोस्तों कंपनी को केवल सालाना तीन हजार रुपये देने पड़ते थे फर्रुख सेयर को। इसके बदले में दोस्तों संपूर्ण बंगाल पर संपूर्ण मुक्त व्यापार कर सकती थी। इसके अलावा दोस्तों एक हज़ार रुपये में संपूर्ण सूरत में भी कंपनी मुक्त व्यापार कर सकती थी और कंपनी के द्वारा जो मुंबई में ढाले गए सिक्के थे वो संपूर्ण साम्राज्य में, मुगल साम्राज्य में चल सकते थे। तो इस प्रकार इसका सही आंसर होगा दोस्तों ये सभी विशेषताएं थी फर्रुख सेयर के 1717 के शाही फरमान की।
79 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से किस फरमान को ईस्ट इंडिया कंपनी का मैग्ना कार्टा कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी फर्रुख शेर के जो सत्रह सौ सत्रह ईस्वी में शाही फरमान जारी किया गया था उसको दोस्तों ईस्ट इंडिया कंपनी का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। 80 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अंग्रेज ईस्ट इंडिया कंपनी ने मद्रास को पट्टे पर प्राप्त किया था कब? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए सोलह सौ उनतालीस ईस्वी में। 81 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भारत आने वाला पहला अंग्रेजी जहाज का नाम था। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number A Red Dragon. 82 number question है हमारा कि फोर्ट सेंट जॉर्ज नामक किले का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी अंग्रेजों ने। 83 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि फोर्ट सेंट जॉर्ज नामक किला कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी मद्रास में। 85 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस वर्ष पुर्तगालियों ने ब्रिटेन के राजा चार्ल्स द्वितीय और पुर्तगाली राजकुमारी कैथरीन के विवाह के अवसर पर अंग्रेजों को बम्बई दहेज में दिया था? तो दोस्तों पुर्तगालियों ने अंग्रेजों को दहेज के रूप में बम्बई कब दिया था? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए सोलह सौ इकसठ ईस्वी में। 86 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस वर्ष अंग्रेजों ने बम्बई को 10 पाउंड वार्षिक किराए पर कंपनी को सौंप दिया था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में। जो दोस्तों सोलह सौ इकसठ ईस्वी में पुर्तगालियों के द्वारा बम्बई अंग्रेजों को दिया गया था, वो अंग्रेजों ने दोस्तों सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में कंपनी को सौंप दिया था सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में। 87 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि प्लासी का युद्ध सन सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में किसके मध्य हुआ था? तो दोस्तों प्लासी का युद्ध हुआ था सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी को किसके मध्य? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी अंग्रेज और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के मध्य। 88 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अंग्रेजी राजदूत कैप्टन हॉकिंस सोलह सौ आठ ईस्वी में किस जहाज से भारत आया था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हेक्टर नामक जहाज से दोस्तों कैप्टन हॉकिंस भारत आया था, जबकि दोस्तों भारत आने वाला पहला अंग्रेजी जहाज माना जाता है रेड ड्रैगन। 89 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि वांडीवास का युद्ध कब हुआ था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी सत्रह सौ साठ ईस्वी में। 90 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि वांडीवास का युद्ध किसके मध्य हुआ था? अंग्रेज और डच, अंग्रेज और पुर्तगाली, अंग्रेज और फ्रांसीसी या फिर अंग्रेज और मुगल के मध्य। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों वांडीवास का युद्ध हुआ था ऑप्शन नंबर सी अंग्रेज और फ्रांसीसियों के मध्य। 91 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस युद्ध के बाद फ्रांसीसियों की भारत में उपनिवेशिक शक्ति समाप्त हो गई थी? कहें तो फ्रांसीसियों का भारत से पतन हो गया था। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी वांडीवास के युद्ध में दोस्तों अंग्रेजों ने बुरी तरह से फ्रांसीसियों को पराजित करके उनका अंग्रेज भारत में अस्तित्व समाप्त कर दिया था। जबकि दोस्तों वेदरा के युद्ध में अंग्रेजों ने डचों को पराजित करके भारत से उनका भी सफाया कर दिया था।
92 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि बक्सर का युद्ध किस वर्ष हुआ था? सत्रह सौ उनसठ, सत्रह सौ साठ, सत्रह सौ सत्तावन या फिर सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में हुआ था, जबकि दोस्तों वेदरा का युद्ध सत्रह सौ उनसठ, वांडीवास का युद्ध सत्रह सौ साठ और सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में दोस्तों प्लासी का युद्ध हुआ था। 93 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस युद्ध में अंग्रेजों ने मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय को पराजित किया था? पानीपत का तृतीय युद्ध, पानीपत का द्वितीय युद्ध, बक्सर का युद्ध या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, बक्सर का युद्ध अंग्रेजों और मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय के मध्य हुआ था, जिसमें दोस्तों शाह आलम द्वितीय बुरी तरह से पराजित हो गए थे अंग्रेजों के द्वारा। 94 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि इलाहाबाद की संधि किसके मध्य हुई थी? तो दोस्तों जैसा कि हमने जाना कि बक्सर के युद्ध में शाह आलम द्वितीय मुगल बादशाह पराजित हो गए थे और दोस्तों उन्हीं के बीच और अंग्रेजों के बीच एक संधि हुई थी जिसे इलाहाबाद की संधि के नाम से जाना जाता है। ये संधि रॉबर्ट क्लाइव और शाह आलम द्वितीय के मध्य हुई थी, जिसमें रॉबर्ट क्लाइव अंग्रेजी गवर्नर जनरल थे उस समय। 95 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि इलाहाबाद की संधि किस वर्ष हुई थी? 1775, 1765, 1760 या 1785 में। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों इलाहाबाद की संधि हुई थी ऑप्शन नंबर बी सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। 96 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस मुगल बादशाह ने कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी प्रदान की थी? दीवानी का तात्पर्य दोस्तों ये होता है कि अब अंग्रेज बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी प्राप्त करेंगे, यानी कि यहाँ से संबंधित जितना भी राजस्व है वो एकत्रित करेंगे। तो दोस्तों ये दीवानी प्रदान की थी option number C Shah Alam द्वितीय ने। 97 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि ब्रिटिश कंपनी को बिहार, बंगाल, उड़ीसा की दीवानी शाह आलम द्वितीय ने किस संधि के तहत प्रदान की थी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए इलाहाबाद की संधि के तहत, जो हुई थी सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में बक्सर के युद्ध के बाद। 98 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को सबसे पहले किसने सामान्य सीमा शुल्क के बदले में तीन हजार रुपये सालाना अदा करने की छूट दी थी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number D Shah Shuja ने। शाह शुजा ने दोस्तों सर्वप्रथम तीन हजार रुपये सालाना अदा करने के बदले में कुछ सीमा शुल्क की छूट दी थी अंग्रेजों को। 99 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि प्रारंभिक चरण में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में आने का मुख्य लक्ष्य था, यानी कि सबसे पहले ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी पहले किस कारण से भारत आई थी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए व्यापार करने के लिए। हालांकि ये बाद में साम्राज्य विस्तार भी करने लगी थी।
हंड्रेड नंबर क्वेश्चन है हमारा कि फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? चौदह सौ अट्ठानबे, सोलह सौ, सोलह सौ दो या फिर सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी, जबकि दोस्तों पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना चौदह सौ अट्ठानबे ईस्वी में हुई थी। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह सौ में हुई थी और डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह सौ दो ईस्वी में हुई थी। हंड्रेड वन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के समय फ्रांस का राजा कौन था? लुइस चौदहवां, लुइस सोलहवां, पीटर महान या फिर जेम्स प्रथम। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी के समय जब इसकी स्थापना हुई थी तब फ्रांस का शासक लुइस चौदहवां था। हंड्रेड टू नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भारत में फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी का संस्थापक किसे माना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी कोलबर्ट को। हंड्रेड थ्री नंबर क्वेश्चन है हमारा कि फ्रांसीसियों ने भारत में पहली फैक्ट्री कहाँ पर स्थापित की थी? कोचीन, सूरत, मद्रास या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी सूरत में। सूरत में दोस्तों फ्रांसीसियों ने भी अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित की थी, जबकि दोस्तों अंग्रेजों ने भी पहली फैक्ट्री अपनी सूरत में ही स्थापित की थी और पुर्तगालियों ने कोचीन में और मछलीपट्टनम में दोस्तों डच ने अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित की थी। हंड्रेड फोर नंबर क्वेश्चन है हमारा कि फ्रांसीसियों ने अपनी पहली फैक्ट्री भारत में सूरत में कब स्थापित की थी? 1660, 1603, 1605 या फिर सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में। हंड्रेड फाइव नंबर क्वेश्चन है हमारा कि फ्रांसीसियों ने सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी में किस स्थान पर अपनी दूसरी फैक्ट्री स्थापित की थी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए मछलीपट्टनम में दोस्तों फ्रांसीसियों ने अपनी दूसरी फैक्ट्री स्थापित की थी सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी में। हंड्रेड सिक्स नंबर क्वेश्चन है हमारा कि फ्रांसीसियों ने पांडेचेरी पर किस वर्ष अधिकार किया था? 1660, 1673, 1680 या फिर सोलह सौ पिचासी ईस्वी में। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी सोलह सौ तिहत्तर ईस्वी में फ्रांसीसियों ने पांडिचेरी पर अधिकार किया था। हंड्रेड सेवन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी ने पांडिचेरी किससे छीना था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी बीजापुर के सुल्तान से। हंड्रेड एट नंबर क्वेश्चन है हमारा कि फ्रांसीसी सरकार ने पुदुचेरी यानी कि पांडिचेरी को किस वर्ष भारतीय सरकार को सौंपा था? तो दोस्तों पांडिचेरी जो अंग्रेजों के काल में फ्रांसीसियों के द्वारा कब्जा किया गया था पांडिचेरी पर, वो दोस्तों आज़ादी के बाद उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में आज़ाद हुआ था। हंड्रेड नाइन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि स्वतंत्रता से पूर्व कौन सी कॉलोनी फ्रांसीसियों के अधिकार में थी? पुदुचेरी, सूरत, गोवा या फिर उपर्युक्त सभी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी उपर्युक्त सभी। हंड्रेड टेन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि कर्नाटक के युद्ध किसके मध्य हुए थे? अंग्रेज और पुर्तगाली, अंग्रेज और डच, अंग्रेज और फ्रांसीसी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों कर्नाटक के युद्ध हुए थे ऑप्शन नंबर सी अंग्रेज और फ्रांसीसियों के मध्य।
हंड्रेड इलेवन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि कर्नाटक के कितने युद्ध अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य हुए थे? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, तीन युद्ध कर्नाटक के हुए थे अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य। हंड्रेड ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अंग्रेजी और फ्रांसीसियों के बीच हुए कर्नाटक के प्रथम युद्ध का तत्कालीन कारण था। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, ऑस्ट्रिया उत्तराधिकार का युद्ध। हंड्रेड थर्टीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि प्रथम कर्नाटक का युद्ध किस संधि के तहत समाप्त हुआ था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, एला सापल की संधि के तहत दोस्तों कर्नाटक का प्रथम युद्ध समाप्त हुआ था। हंड्रेड फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि एला सापेल की संधि किस वर्ष हुई थी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, एला सापेल की संधि हुई थी 1748 ईस्वी में, जब दोस्तों कर्नाटक का प्रथम युद्ध समाप्त हुआ था। कर्नाटक का प्रथम युद्ध दोस्तों 1746 ईस्वी से लेकर 1748 ईस्वी तक चला था। तो जब 1748 ईस्वी में एला सापल की संधि हुई तब कर्नाटक का प्रथम युद्ध समाप्त हुआ। हंड्रेड फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि ऑस्ट्रिया उत्तराधिकार का युद्ध कब से कब तक चला था? तो दोस्तों यूरोप में ऑस्ट्रिया में अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य उत्तराधिकार को लेकर युद्ध चल रहा था। उसी का प्रभाव दोस्तों भारत में भी देखने को मिलता है, जिसके परिणाम स्वरूप कर्नाटक का प्रथम युद्ध भारत में होता है। और ये दोस्तों युद्ध चला था ऑप्शन नंबर ए 1740 ईस्वी से लेकर 1748 ईस्वी तक। हंड्रेड सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि प्रथम कर्नाटक के युद्ध के संबंध में कौन सा कथन सही है? प्रथम कर्नाटक का युद्ध 1746-48 के बीच हुआ था, ये ऑप्शन दोस्तों सही है। इस युद्ध का तत्कालीन कारण ऑस्ट्रिया उत्तराधिकार का युद्ध था, ये भी ऑप्शन दोस्तों सही है। यह युद्ध एला सापेल की संधि 1748 ईस्वी के तहत समाप्त हुआ था, ये भी ऑप्शन दोस्तों सही है। तो इसका प्रकार इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी कथन इसके सही हैं। हंड्रेड सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि कर्नाटक के प्रथम युद्ध के समय किस फ्रांसीसी गवर्नर ने मद्रास अंग्रेजों से छीन लिया था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, डुप्ले दोस्तों एक फ्रांसीसी गवर्नर थे जो उस समय पांडिचेरी के गवर्नर थे। उन्होंने दोस्तों कर्नाटक के प्रथम युद्ध के समय अंग्रेजों से मद्रास छीन लिया था। हंड्रेड एटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि सन 1748 ईस्वी में सेंट थॉमस का युद्ध किसके मध्य हुआ था? तो दोस्तों सेंट थॉमस का युद्ध हुआ था 1748 ईस्वी में, किसके मध्य हुआ था? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, फ्रांसीसी और कर्नाटक के नवाब थे अवरुद्दीन, इनके मध्य दोस्तों सेंट थॉमस का युद्ध हुआ था। हंड्रेड नाइनटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि प्रथम कर्नाटक के युद्ध के बाद किसको डुप्ले द्वारा हैदराबाद में तैनात किया गया? बूसी, लाली, मेलकॉम या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, बूसी को।
हंड्रेड ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है हमारा कि कर्नाटक के द्वितीय युद्ध के संबंध में कौन सा कथन सही है? कर्नाटक का द्वितीय युद्ध सन सत्रह सौ उनचास ईस्वी से लेकर सन सत्रह सौ चौवन ईस्वी के मध्य हुआ था, ये ऑप्शन दोस्तों सही है। इसका तत्कालीन कारण हैदराबाद और कर्नाटक के लिए दो गुटों का निर्माण होना था, ये भी ऑप्शन दोस्तों सही है। यह युद्ध पांडिचेरी के संधि के तहत समाप्त हुआ था, ये भी ऑप्शन दोस्तों सही है। तो इस प्रकार इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी कथन कर्नाटक के द्वितीय युद्ध के संबंध में सभी कथन सही हैं। हंड्रेड ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि कर्नाटक के दूसरे युद्ध के अंत में पांडिचेरी की संधि किस वर्ष हुई थी, जिस संधि के तहत दोस्तों कर्नाटक का दूसरा युद्ध समाप्त हुआ था? तो दोस्तों पांडिचेरी की संधि हुई थी ऑप्शन नंबर बी सत्रह सौ पचपन ईस्वी में। हंड्रेड ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन है हमारा कि कर्नाटक का तृतीय युद्ध का तत्कालीन कारण क्या था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यूरोप में दोस्तों सप्तवर्षीय युद्ध चल रहा था, जिसका प्रभाव भारत में भी देखने को मिला। यूरोपियों में सप्तवर्षीय युद्ध दोस्तों अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य चल रहा था। हंड्रेड ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है हमारा कि तृतीय कर्नाटक का युद्ध किस संधि के तहत समाप्त हुआ था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, पेरिस की संधि के तहत, जो हुई थी सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में। दोस्तों एला सापल की संधि हुई थी सत्रह सौ अड़तालीस ईस्वी में। इस संधि के तहत दोस्तों कर्नाटक का पहला युद्ध यानी कि फर्स्ट युद्ध समाप्त हुआ था। और पांडिचेरी की संधि के तहत दोस्तों कर्नाटक का दूसरा युद्ध समाप्त हुआ और पेरिस की संधि के तहत दोस्तों कर्नाटक का तृतीय युद्ध समाप्त हुआ। तो तीनों संधियां आपको याद रखनी है। हंड्रेड ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है हमारा कि कौन सा युद्ध निर्णायक युद्ध था जिसमें फ्रांसीसी हार गए और अंग्रेजों की सर्वोच्चता स्थापित हुई? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों को किस युद्ध में हराया था? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, वांडीवास का युद्ध, जो हुआ था सत्रह सौ साठ ईस्वी में। हंड्रेड ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन है हमारा कि वांडीवास का युद्ध किसके मध्य हुआ था? तो दोस्तों वांडीवास का युद्ध हुआ था अंग्रेजों और फ्रांसीसी के मध्य, जिसमें दोस्तों अंग्रेजी सेनापति थे आयर सूट और फ्रांसीसी सेनापति थे काउंट लाली। तो दोस्तों इनके सेनापति से संबंधित भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इनके सेनापति से संबंधित आपको पॉइंट याद रखने हैं। हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन है हमारा कि वांडीवास का युद्ध किस कर्नाटक युद्ध के समय में हुआ था? तो दोस्तों कर्नाटक का कौन सा युद्ध चल रहा था जिस समय वांडीवास का युद्ध हुआ था? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, तृतीय कर्नाटक के युद्ध के समय दोस्तों वांडीवास का युद्ध हुआ था अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य, जिसमें दोस्तों बुरी तरह से फ्रांसीसी पराजित हो गए थे और फ्रांसीसियों का भारत से पतन हो गया था।
Hundred twenty seven number question है हमारा कि इनमें से कौन सा युग्म कर्नाटक के युद्ध के संबंध में सही है? तो एक तरफ दोस्तों कर्नाटक के तीन युद्ध दिए गए हैं और दूसरी तरफ उसे संबंधित वर्ष दिया गया है जिस समय वो हुए थे। जैसे कि प्रथम कर्नाटक का युद्ध हुआ था सत्रह सौ छियालीस ईस्वी से लेकर सत्रह सौ अड़तालीस ईस्वी तक, यह ऑप्शन दोस्तों सही है। द्वितीय कर्नाटक का युद्ध हुआ था सत्रह सौ उनचास ईस्वी से लेकर सत्रह सौ ईस्वी तक, ये भी ऑप्शन सही है। तृतीय कर्नाटक का युद्ध हुआ था सत्रह सौ छप्पन ईस्वी से लेकर तिरसठ तक, ये भी ऑप्शन सही है। तो इस प्रकार इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी कथन सही है। हंड्रेड ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से कौन सा तत्कालीन कारण कर्नाटक के युद्ध के संबंध में सही है? तो एक तरफ दोस्तों कर्नाटक के युद्ध दिए गए हैं और दूसरी तरफ उससे संबंधित तत्कालीन कारण दिए गए हैं। जैसा कि दोस्तों प्रथम कर्नाटक का युद्ध का तत्कालीन कारण था ऑस्ट्रिया उत्तराधिकार का युद्ध, जो हुआ था सत्रह सौ चालीस से लेकर सत्रह सौ अड़तालीस ईस्वी के बीच। द्वितीय कर्नाटक के युद्ध का तत्कालीन कारण क्या था? तो हैदराबाद एवं कर्नाटक के उत्तराधिकार को लेकर दो गुटों का निर्माण होना। तृतीय कर्नाटक का युद्ध का तत्कारण था यूरोप में सप्तवर्षीय युद्ध का होना, जो चला था सत्रह सौ छप्पन ईस्वी से लेकर सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी तक। तो दोस्तों तीनों कर्नाटक के युद्ध के तत्कालीन कारण आपको याद रखने हैं क्योंकि ये एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इस प्रकार इसका सही आंसर हो जाएगा option number D. Hundred twenty nine number question है हमारा कि निम्न में से कौन सा कथन कर्नाटक के युद्ध की समाप्ति पर हुई संधि के संबंध में सही है? इसमें दोस्तों एक तरफ युद्ध दिए गए हैं और दूसरी तरफ उससे संबंधित संधियां दी गई हैं जिसके तहत वो युद्ध समाप्त हुआ था। जैसे कि प्रथम कर्नाटक का युद्ध समाप्त हुआ था एला सापल की संधि के तहत, जो हुई थी सत्रह सौ अड़तालीस ईस्वी में, यह ऑप्शन सही है। इसी प्रकार दोस्तों द्वितीय कर्नाटक का युद्ध पांडिचेरी संधि के तहत समाप्त हुआ था, ये संधि हुई थी सत्रह सौ पचपन ईस्वी में, ये भी ऑप्शन सही है। तृतीय कर्नाटक का युद्ध दोस्तों पेरिस की संधि के तहत समाप्त हुआ था, जो हुई थी सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में। तो इस प्रकार इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी कथन सही है। तो दोस्तों सभी युद्धों के कार्यकाल याद रखने हैं कि कौन सा युद्ध किस काल में हुआ था, इसके अलावा इसका तत्कालीन कारण और इससे संबंधित संधियां आपको याद रखनी है। हंड्रेड थर्टी नंबर क्वेश्चन है हमारा कि फ्रांसीसियों को चंद्रनगर बस्ती किसने भेंट में दी थी? अकबर, शाहशुजा, जहांगीर या फिर औरंगजेब ने? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, शाहशुजा ने। हंड्रेड थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि मुगल बादशाह ने किसे नवाब की पदवी प्रदान की थी? डुप्ले, लाली, मैकाले या फिर इनमें से कोई नहीं? तो दोस्तों मुगल बादशाह ने नवाब की पदवी प्रदान की थी ऑप्शन नंबर ए डुप्ले को। हंड्रेड थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है हमारा कि पांडिचेरी का गवर्नर बनने के पूर्व डुप्ले कहाँ का गवर्नर नियुक्त किया गया था? इलाहाबाद, चंद्रनगर, गुजरात या फिर कलकत्ता का? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी चंद्रनगर का। हंड्रेड थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है हमारा कि डुप्ले के बाद पांडिचेरी का गवर्नर कौन बना? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों गोडेहू नाम का एक व्यक्ति था जो डुप्ले के बाद पांडिचेरी का गवर्नर नियुक्त किया गया था।
Hundred thirty four number question है हमारा कि इनमें से कौन सा कथन डुप्ले के संबंध में सही है? तो इसमें हमें डुप्ले से संबंधित सही कथन का चयन करना है। वह पहला व्यक्ति था जिसने भारत में यूरोपीय साम्राज्य की नींव डाली थी। ये ऑप्शन दोस्तों सही है। यूरोपीय कंपनियों के आगमन के क्रम में दोस्तों डुप्ले सबसे पहला गवर्नर माना जाता है जिसने भारत में यूरोपीय साम्राज्य को बसाने की सबसे पहले कोशिश की। इसके अलावा दोस्तों उसने पहली बार यूरोपीय सेना को भारतीय दरबार में भारतीय खर्च पर नियुक्त करवाया था। यह भी ऑप्शन सही है। तो इस प्रकार इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उपयुक्त दोनों कथन सही है। Hundred thirty five number question है हमारा कि भारत से भारतीय वस्तु को प्रमुख निर्यात की वस्तु बनाने का श्रेय किसे प्राप्त है? फ्रांसीसियों को, अंग्रेजों को, डचों को या फिर पुर्तगालियों को? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, फ्रांसीसियों को। Hundred thirty six number question है हमारा कि कौन सा युद्ध यूरोपीय आंग्ल फ्रांसीसी युद्ध का विस्तार नहीं था? प्रथम कर्नाटक का युद्ध, द्वितीय कर्नाटक का युद्ध, तृतीय कर्नाटक का युद्ध या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, द्वितीय कर्नाटक का युद्ध। Hundred thirty seven number question है हमारा कि इतिहासकार मैकाले के अनुसार वह पहला व्यक्ति कौन था जिसने पहली बार अनुभव किया कि मुगल साम्राज्य के खंडहरों पर एक यूरोपीय साम्राज्य बनाया जा सकता है? तो दोस्तों जैसा कि हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, सबसे पहले यूरोपीय साम्राज्य बसाने की भारत में कोशिश की थी ऑप्शन नंबर डी डुप्ले ने। Hundred thirty eight number question है हमारा कि डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1600, 1602, 1618 या फिर 1664 ईस्वी में? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी 1616 ईस्वी में दोस्तों डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी। जबकि दोस्तों ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1600 में हुई थी और 1602 ईस्वी में दोस्तों डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी और सोलह ईस्वी में दोस्तों फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी। 139 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भारत में 1620 ईस्वी में पहली डेनिश फैक्ट्री कहाँ पर स्थापित हुई थी? तो पहली डेनिश फैक्ट्री दोस्तों स्थापित हुई थी 1620 ईस्वी में, कहाँ पर? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी तंजौर में। 140 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि स्वीडिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों स्वीडिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी ऑप्शन नंबर बी 1731 ईस्वी में। 141 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि Swedish East India company Bharat के अलावा ज़्यादातर व्यापार किस देश से करती थी? इटली, रूस, चीन या फिर जापान से? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number C Swedish East India company दोस्तों भारत के अलावा ज़्यादातर चीन से व्यापार करती थी। 142 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि यूरोपीय कंपनी के आगमन के क्रम में कौन सी कंपनी सबसे बाद में भारत में आई थी? फ्रांसीसी, डच, स्वीडिश या फिर पुर्तगाली? तो दोस्तों सबसे बाद में आने वाली भारत में कंपनी मानी जाती है स्वीडिश कंपनी, जो आई थी 1731 ईस्वी में।
Hundred forty three number question है हमारा कि भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का पहला गवर्नर जनरल कौन बना था? तो बात करें दोस्तों पहले गवर्नर जनरल की, तो पहला गवर्नर जनरल था ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का option number C Warren Hastings. Hundred forty four number question है हमारा कि गोवा, दमन और दीव का उपनिवेशीकरण मूलतः किसने किया था? अंग्रेजों ने, फ्रांसीसियों ने, पुर्तगालियों ने या फिर डचों ने? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी पुर्तगालियों ने। पुर्तगालियों ने दोस्तों सबसे पहले गोवा, दमन और दीव पर अपना अधिकार किया था और सबसे बाद में दोस्तों गोवा से पुर्तगाली गए थे, जो गए थे 1961 ईस्वी में। 145 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अंग्रेजों के साथ बेसिन की संधि किसने की थी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों अंग्रेजों के साथ बेसिन की संधि की थी ऑप्शन नंबर बी बाजीराव द्वितीय ने, यानी कि बाजीराव सेकंड ने। 146 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि ईस्ट इंडिया कंपनी के नेतृत्व के क्रम में रॉबर्ट क्लाइव का उत्तराधिकारी कौन बना, यानी कि रॉबर्ट क्लाइव के बाद कौन गवर्नर बना? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number A Warren Hasting, जो पहला गवर्नर जनरल माना जाता है वो रॉबर्ट क्लाइव के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी का नेतृत्व इसने किया था। 147 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से किस अंग्रेज ने पुर्तगालियों को सौली नामक स्थान पर पराजित किया था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number B Thomas Best ने। ये दोस्तों एक अंग्रेजी अधिकारी था जिसने पुर्तगालियों को सौली नामक स्थान पर पराजित किया था। 148 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस अंग्रेज को जहांगीर ने खान की उपाधि प्रदान की थी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number B captain Hawkins को जहांगीर ने इंग्लिश खान या खान की उपाधि प्रदान की थी। 149 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस क्षेत्र से यूरोपवासियों को सबसे ज़्यादा सोहरा और अफीम प्राप्त होता था? बंगाल, गुजरात, बिहार या फिर मद्रास से? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी बिहार से। 150 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि सिकरी और आगरा पहुंचने वाला पहला अंग्रेज व्यापारी कौन था? तो दोस्तों सिकरी और आगरा पहुंचने वाला पहला अंग्रेज व्यापारी माना जाता है option number T Ralph Finch. 151 number question है हमारा कि मद्रास में ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिवास के स्थान को किस नाम से जाना जाता है? मद्रास में ही दोस्तों ईस्ट इंडिया कंपनी का एक तरह से हेडक्वार्टर था, जहां पर ईस्ट इंडिया कंपनी के बड़े बड़े अधिकारी रहते थे। तो किस किले में रहते थे मद्रास में, ये हमको बताना है। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों मद्रास में अंग्रेजों के द्वारा एक किला बनाया गया था फोर्ट सेंट जॉर्ज, वहीं पर दोस्तों ईस्ट इंडिया कंपनी का अधिवास माना जाता है। 152 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रथम गवर्नर कौन था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number A Thomas Smith, जबकि दोस्तों ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रथम गवर्नर जनरल था वारेन हेस्टिंग्स।
Hundred fifty three number question है हमारा कि यूरोप के आगमन के समय में इंटरपोलर्स किसे कहा जाता था? तो दोस्तों इंटरपोलर्स किसे कहा जाता था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, समुद्री लुटेरे होते थे इंटरपोलर्स। 154 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अंग्रेजों ने पूर्वी भारत में पहली बार उड़ीसा में महानदी के मुहाने पर हरिहरपुर, बालासोर एवं पिपली में फैक्ट्रियां कब स्थापित की थी? 1630, 1633, 1638 या फिर 1640 ईस्वी में? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी 1633 ईस्वी में। 155 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किसने 1680 ईस्वी में एक फरमान जारी कर अंग्रेजों पर चुंगी की दर 2% से बढ़ाकर 3.5% कर दी थी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए औरंगजेब ने। 156 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस मुगल बादशाह के आदेश पर मुगल सेना ने सोलह सौ छियासी ईस्वी में हुगली पर आक्रमण कर अंग्रेजों को निकाल बाहर किया? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी औरंगजेब ने। 157 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस मुगल बादशाह ने अंग्रेजों से 1.5 लाख रुपए का मुआवजा के तौर पर वसूल किया था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी औरंगजेब ने। 158 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अंग्रेजों को सूतानाती, कालीकता एवं गोविंदपुर नामक तीन गांवों की जमींदारी खरीदने की अनुमति देने वाला बंगाल का मुगल सूबेदार था। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी आजिम उस शान। 159 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अंग्रेजों ने सुतानाती, कालीकता एवं गोविंदपुर की जमींदारी कितने में खरीदी थी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी बारह सौ रुपये में। 160 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अंग्रेजों के काल के दौरान कितने गांवों को मिलाकर कलकत्ता नगर बसाया गया था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी सुतानाती, कालीकत्ता और गोविंदपुर को मिलाकर दोस्तों एक नगर बसाया गया था जिसे आज कलकत्ता के नाम से जाना जाता है। 161 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि बंगाल में अंग्रेजों की कंपनी के संबंध में किसने कहा है कि यह एक कुत्सित या नीच झगड़ालू लोगों की और बेईमान व्यापारियों की कंपनी है? तो दोस्तों ये कथन कहा है option number B Shaista Khan ने। 162 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि फ्रांसीसी के पतन का मुख्य कारण था अंग्रेजों की नौसैनिक श्रेष्ठता, यानी कि अंग्रेजों की नौसेना का शक्तिशाली होना, भारत व भारत के बाहर अंग्रेजों से व्यापारिक प्रतिद्वंद्विता और फ्रांसीसी सरकार के समर्थन का अभाव, इसके अलावा फ्रांसीसी कंपनी का दुर्बल संगठन, ये सभी कारण थे दोस्तों फ्रांसीसियों के पतन का मुख्य कारण। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
Hundred sixty three number question है हमारा कि भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की सफलता का क्या राज था? कंपनी की सेना को पश्चिमी प्रशिक्षण मिला था और तथा उनके पास आधुनिक हथियार थे। ये ऑप्शन दोस्तों सही है। भारत में राष्ट्रीय भावना की कमी थी, ये भी ऑप्शन सही है। तो ये दो कारण थे मेन जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की सफलता के राज माने जाते हैं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, उपयुक्त दोनों कथन सही है। हंड्रेड सिक्सटी फोर नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न यूरोपीय शक्तियों ने भारतीय व्यापार में किस क्रम में प्रवेश किया था, यानी कि किस कंपनी के बाद कौन सी कंपनी आई थी, ये क्रम हमें बताना है। तो इस प्रकार इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, पुर्तगाल, डच, अंग्रेज और फ्रांसीसी। ये क्रम सही होगा। सबसे पहले पुर्तगाली आए थे, फिर डच आए थे, फिर अंग्रेज, फिर फ्रांसीसी आए थे। हंड्रेड सिक्सटी फाइव नंबर क्वेश्चन है हमारा कि फ्रांसीसी क्रांति किस वर्ष हुई थी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों फ्रांसीसी क्रांति हुई थी ऑप्शन नंबर बी सत्रह सौ नवासी ईस्वी में। हंड्रेड सिक्सटी सिक्स नंबर क्वेश्चन है हमारा कि असम में सर्वप्रथम चाय कंपनी की स्थापना कब हुई थी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों अट्ठारह सौ उनतालीस ईस्वी में असम में सर्वप्रथम चाय कंपनी की स्थापना की गई थी। हंड्रेड सिक्सटी सेवन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अठारहवीं शताब्दी के अंत तक भारत के किस भाग में यूरोपीय ईसाई मिशनरी अधिक सक्रिय थी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी बंगाल और असम के क्षेत्र में। हंड्रेड सिक्सटी एट नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से कौन सा युग्म कंपनियों के आगमन के क्रम में सही है? तो दोस्तों कंपनी किस वर्ष में भारत में प्रवेश की थी इसके संबंध में हमें बताना है। पुर्तगाली कंपनी दोस्तों भारत में आई थी चौदह सौ अट्ठानबे ईस्वी में, ये ऑप्शन दोस्तों सही है। इसके बाद डच कंपनी आई थी पंद्रह सौ पचपन और छियानबे ईस्वी में, ये भी ऑप्शन सही है। इसके बाद अंग्रेजी कंपनी आई थी सोलह सौ ईस्वी में और फ्रांसीसी कंपनी आई थी सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में। तो दोस्तों ये कंपनियों का क्रम सबसे पहले आपको याद रखना है और इसके साथ इसका वर्ष भी याद रखना है कि कौन सी कंपनी किस वर्ष में भारत में प्रवेश की थी। तो इस प्रकार इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, उपयुक्त सभी कथन सही है। हंड्रेड सिक्सटी नाइन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से कौन सा युग्म कंपनी की स्थापना के क्रम में सही है। अभी दोस्तों हमने पढ़ा था कि कंपनी के आगमन के क्रम में सही कथन कौन-कौन से थे। अब कंपनी की स्थापना किस वर्ष में हुई थी इसके संबंध में हमें बताना है। जैसे कि पुर्तगाली कंपनी यानी कि पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी चौदह सौ अट्ठानबे ईस्वी में, तो ये ऑप्शन दोस्तों सही है। इस तरह ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी सोलह सौ ईस्वी में और डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी सोलह सौ दो ईस्वी में और फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में हुई थी। तो ये क्रम भी आपको याद रखना है कि कौन सी क्रम में किस कंपनी की स्थापना हुई थी और इसका वर्ष भी आपको याद रखना है। तो इस प्रकार इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, उपयुक्त सभी कथन सही है।
नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है हमारा कि इनमें से कौन सा युग्म कंपनी की पहली फैक्ट्री यानी कि पहले कारखाने की स्थापना के क्रम में सही है। तो दोस्तों कंपनियों की पहला कारखाना या पहली फैक्ट्री कहाँ पर और किस वर्ष स्थापित की गई थी, इसके क्रम में हमें बताना है। और पहली पुर्तगाली फैक्ट्री दोस्तों कोचीन में स्थापित की गई थी 1503 ईस्वी में, ये ऑप्शन दोस्तों सही है। इसी तरह पहली डच फैक्ट्री मछलीपट्टनम में स्थापित की गई थी 1605 ईस्वी में, ये भी ऑप्शन सही है। पहली अंग्रेजी फैक्ट्री दोस्तों सूरत में स्थापित की गई थी 1608 ईस्वी में, ये भी ऑप्शन सही है। और पहली फ्रांसीसी फैक्ट्री दोस्तों सूरत में स्थापित की गई थी सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में, ये भी ऑप्शन सही है। तो दोस्तों यहाँ पर दो कंपनियों की पहली फैक्ट्री सूरत में स्थापित की गई थी, ये पॉइंट आपको याद रखना है, फ्रांसीसी और अंग्रेजों की। इसके अलावा पहली पुर्तगाली फैक्ट्री कोचीन में और मछलीपट्टनम में डचों की फैक्ट्री पहली स्थापित की गई थी। तो दोस्तों इस प्रकार इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, ऊपरी सभी कथन इसके संबंध में सही है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, उम्मीद है दोस्तों आपको सेशन अच्छा लगा होगा। इससे पहले दोस्तों इसकी Theory वीडियो के तीन सेशन हमने कवर किए हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसे देख सकते हैं। इसके अलावा इस वीडियो कंटेंट की pdf भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक take care and good bye.